नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे दिफ्रेंस क्या होता है वेटिंग लिस्ट और रिजर्विशन अगेंस कंसलेशन वेटिंग लिस्ट जो डिफ्रेंस क्या है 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 डिफ्रेंस क् अगर RSE अवलेबल नहीं है तो वेटिंग लिस्ट में आती है अगर आपकी टिकट वेटिंग लिस्ट में है और जब तक चार्ट प्रिपेर हुआ तब तक वो अगर वेटिंग लिस्ट से RSE और कंफर्म नहीं हुई होगी तो आप train में travel नहीं कर सकते मतलब अगर आपकी waiting list है in short तो आप train में travel नहीं कर सकते दूसरा होता है RAC RAC का मतलब होता है reservation against cancellation RAC के अंदर क्या होता है आप train के अंदर travel कर सकते हो पर आपको पूरी birth नहीं मिलती सोने के लिए आपको आदी birth मिलती है जैसे कि यह आप फोटो देखोगे तो इसमें किया उपर वाली बर्द जो है जिसमें कंफर्म लिखा है वो आपको तब अलोकोईट होगी जब आपकी टिकट कंफर्म हो जाएगी अगर आपकी टिकट आरेसी है तो आपको आधी सीट मिलेगी सो आरेसी के अंदर आप ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं और वेटिंग लिस्ट के अंदर आप ट्रेन में यात्रा नहीं कर सकते हैं दूसर डिफरेंस है आरेसी के अंदर आपको आधी सीट मिलेगी जिसको बढ़ बैट के या सो के जा सकते हो और वेटिंग लिट्ट के अंदर आपको कभी भी कोई भी सीट नहीं मिलेगी और अगर आपने यह टिकट बुक करवाई है तो आप बिलकुल नहीं जा सकते तो जनरली यह डिफरेंस होता है आपका वेटिंग लिस्ट और रिसी कें अंदर वेटिंग निस से अंदर आप ट्रेन में ट्रावल नहीं कर सकते हैं आपकी टिकट अबाद्धे है उसको पर आप ट्रेन में ट्रावल नहीं कर पाओगे रिजर्वेशन अगेंस कांसलेशन विच इस कॉल्ड आरेसी उसमें आप ट्रेन में ट्रावल कर सकते हो और जनरली चांसे ही होते हैं आपके टिकट की वेटिंग अब 20-25 के आस्वास है जो आपने टिकट बुक करवाई तो चांसे बहुत अच्छे होते हैं 60% चांसे होते हैं कि आपकी वो टिकट RSE के अंदर पोच जाएगी जब तक आपकी ट्रावल देट होगी तो इस वीडियो में हमें समझा कि RSE और वेटिंग लिस्ट में डिफरेंस क्या होता है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद